हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका ca wallah में। और दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि sampurna batch में ca foundation की तैयारी में पेपर नंबर 4 business economics मैं आपको किस तरीके से पढ़ाऊंगा, अपनी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी, सब्जेक्ट का इंट्रोडक्शन भी दूंगा, पेपर में क्या आता है, कितने क्वेश्चन आते हैं, वो सारी बातें इस क्लास में ईच एंड एवरीथिंग डिस्कस कर लेंगे। तो ये वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है पेपर नंबर 4 से रिलेटेड। तो जब आप पेपर देने जाओगे तो आपको दिखाई देगा कि business economics paper number 4 के अंदर टोटल 100 क्वेश्चन होते हैं और ये प्रॉपर एमसीक्यू बेस्ड पेपर होता है। यहां पर आप जितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आओगे उसके तुम्हें सही नंबर मिल जाएंगे अगर आपका आंसर सही हुआ तो। लेकिन कोई क्वेश्चन आपने गलत अटेम्प्ट कर दिया, मतलब आपने अटेम्प्ट किया है और वो सही नहीं है, तो आपका 0.25 मार्क कट सकता है। कट सकता है क्या? कट जाएगा। तो कहने का मतलब क्या, इधर नेगेटिव मार्किंग भी है। आप अगर रॉन्ग आंसर दोगे तो 1/4 यानी 0.25 मार्क्स गया, और सही आंसर दोगे तो आपको नंबर मिल जाएगा पूरा का पूरा। इसका मतलब कि 4 रॉन्ग आंसर का आपका एक सिंगल नंबर कट सकता है। तो भाई गलती से भी गलती करने का स्कोप इस सब्जेक्ट में नहीं रहता, तो बहुत ज्यादा ध्यान में रखकर कॉन्सेप्ट आपके क्रिस्टल क्लियर होने चाहिए। उसके बाद आप पेपर में सही लेवल का क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकते हो कि हाँ ये मुझे आता है, मुझे अटेम्प्ट करना होगा। तो बेसिकली एग्जांपल के तौर पे बता देता हूं, 100 एमसीक्यू आए हैं, अगर आपने इसमें से एक बच्चे ने 90 अटेम्प्ट कर लिए, मान के चलता हूं 90 में से उसके 70 ठीक थे, 20 गलत थे, तो 20 क्वेश्चन के उसके 5 नंबर गए। अगर किसी बच्चे ने कोई क्वेश्चन छोड़ दिया है, लाइक अटेम्प्ट नहीं किया है, तो उसको कोई नंबर नहीं मिलेगा, ना ही उसका कोई नंबर कटेगा। अनअटेम्प्टेड क्वेश्चन की कोई दिक्कत नहीं है। कुल मिला के आप देखोगे आपके पूरी business economics में ओवरऑल 10 चैप्टर है। इसको मोटे मोटे तौर पे दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं आईसीआई के हिसाब से। देखो जी, एक आपके पास माइक्रो इकोनॉमिक्स और एक आपके पास मैक्रो इकोनॉमिक्स। दोस्तों micro economics weightage wise 45 marks की बन रही है, मैक्रो इकोनॉमिक्स ज्यादा नंबर की है 55 मार्क्स। अब कोई बच्चा बोलेगा सर 11th 12th की इकोनॉमिक्स यहां पर काम आती है क्या? आती है राज्य, लेकिन 11th 12th की इकोनॉमिक्स से बहुत आगे की इकोनॉमिक्स है यहां पर, तो ध्यान रखना है। नंबर 1, आप nature and scope of business economics पढ़ोगे तो थोड़ी सी 11th class की माइक्रो इकोनॉमिक्स की याद आएगी, ज्यादा नहीं आएगी, इतनी सी याद आएगी 10-20%, ठीक है। फिर आप आओगे theory of demand and supply, यहां पर भी बहुत सारी माइक्रो इकोनॉमिक्स 11th class की याद आएगी, लेकिन यहां उससे आगे के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आ जाएंगे जहां पर आप ये फील करोगे हाँ यार ये इकोनॉमिक्स बहुत अलग भी है। कभी आपने सुना नहीं होगा, लाइक बैंड वैगन इफेक्ट क्या होता है, वेबलन इफेक्ट क्या होता है, स्नोब इफेक्ट क्या होता है, डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट क्या होता है। यहां पर नए नए टॉपिक्स आएंगे। क्रॉस इलास्टिसिटी आ जाएगी, आपने तो प्राइस इलास्टिसिटी पढ़ी है ना, यहां अलग अलग मेथड्स भी हैं इलास्टिसिटी को कैलकुलेट करने के, आपने जितने पढ़े थे 12th में उससे ज्यादा ही मिलेंगे, ठीक है। Okay, theory of production and cost में आप बहुत सारे नए डायग्राम्स, नए कंक्लूजन्स, नई चीजें सीखने वाले हो। और price determination in different market में बहुत सारी मार्केट्स अलग अलग आने वाली है जो 11th class में, 12th class में कभी आपने पढ़ी नहीं थी, लेकिन I am sure कि आप लोग बहुत शिद्दत से पढ़ोगे। और मैं आपको बताता हूं कि बहुत बेसिक लेवल से पढ़ाऊंगा, यानी अगर आप ऐसे बच्चे हो जिन्होंने इकोनॉमिक्स 11th 12th में नहीं पढ़ी तो भी यहां पर अच्छा स्कोर कर लोगे। और फिर आएगा बिजनेस साइकिल, ये आपने कभी नहीं पढ़ा होगा। डिटर्मिनेशन ऑफ नेशनल इनकम में आप नेशनल इनकम और उससे आगे के बहुत सारे कॉन्सेप्ट पढ़ोगे। यहां पर आप private income, personal income, personal disposable income और ग्रॉस नेशनल डिस्पोजेबल इनकम जैसे आइटम्स बहुत नए नए आएंगे तुम्हें सीखने के लिए। और पब्लिक फाइनेंस में आप पढ़ोगे सरकार, हमारे देश की सरकार बजट कैसे बनाती है, पूरा प्रोसेस पढ़ लोगे, कौन कौन मिलकर बजट बनाता है और जो देश के अंदर अंडर प्रोवाइडेड चीजें हैं उसको गवर्नमेंट कैसे प्रोवाइड करती है, कौन कौन सी प्रॉब्लम्स है, गवर्नमेंट का रोल कहां कहां पर होता है, तो बहुत अच्छे से आप ये जानोगे। और एक सीए को इकोनॉमिक्स जानना बहुत जरूरी है क्योंकि वो बहुत बड़ा इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करने वाला बंदा बनने वाला होता है, तो बहुत बड़ा इकोनॉमिक एजेंट होता है। मनी मार्केट आपका चैप्टर आएगा। मनी मार्केट में मॉनेटरी पॉलिसी वर्क कैसे करती है, जो उसके इंस्ट्रूमेंट होते हैं, for example liquidity adjustment facility, शायद आपने ना सुना हो, ठीक है। और ऐसे मतलब नाम तो यहां लेने, क्या इंट्रोडक्शन में नाम लेने, जब क्लास के अंदर पढ़ेंगे तभी बताऊंगा ना, मतलब ये मान के चलो मॉनेटरी पॉलिसी। फिर इंटरनेशनल ट्रेड वाला चैप्टर आ जाएगा, हाँ, और फिर इंडियन इकोनॉमी, ये थोड़ी बहुत पुरानी भी है और बाकी नहीं है, ठीक है। चैप्टर की वेटेज यहां लिखी है दोस्तों, चैप्टर 1 आपके सामने 5 नंबर का है, ये 10 नंबर का है, ये 10 नंबर का है, 15 का है, ये 5 का है, टोटल 45 हो गए। मैक्रो के ये मार्क्स हैं, आपको दिख रहा है, यानी ये वाला चैप्टर सबसे ज्यादा नंबर का है, तो ये 55 मार्क्स हो गए। ओवरऑल दोनों किताबें मिला के आपके 100 नंबर की हो गई। अब डिस्कस कर लेते हैं आपका पेपर आता कहां से है, मुद्दे की बात। देखो जी, हमारे पास ICAI institute के द्वारा प्रोवाइड किया गया स्टडी मटेरियल होता है, जिसको हम मॉड्यूल भी बोल देते हैं, स्टडी मैट भी बोल देते हैं, ठीक है। आपको ये पूरा 100% कवर करना होता है, सबसे मेन चीज यही है। इसके बाद इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट के लिए मॉक टेस्ट पेपर प्रोवाइड किए जाते हैं ICAI के द्वारा, हम ये भी कवर करेंगे। अब आगे बढ़ो, क्या रिवीजन टेस्ट पेपर RTP भी आते हैं इकोनॉमिक्स के? नहीं, आपको पेपर नंबर 3 और 4 के सिर्फ MTP मिलेंगे। पेपर नंबर 3 और 4 ही आपके MCQ based paper हैं। Paper 1 accounts, paper 2 business law, ये आपके सब्जेक्टिव पेपर है, थ्योरी लिखनी पड़ती है इसके अंदर, ठीक है जी। अब आपकी जो क्लास होगी, आपकी मान लो क्लास हुई है आज nature and scope of business economics की, आप क्लास अटेंड करोगे, लाइव क्लास हो गई आपकी। क्लास के बाद दोस्तों आपको डेली प्रैक्टिस पेपर, ये डीपीपी प्रोवाइड की जाएगी। इस डीपीपी के क्वेश्चंस क्लास से ही रिलेटेड होंगे और आपने अगर ये सॉल्व कर लिए तो इसका मतलब आपने क्लास बहुत अच्छे से देखी थी, आप अपने आप को जज भी कर पाओगे कि आप कहां स्टैंड करते हो। लेकिन अगर आप किसी क्वेश्चन में अटक रहे हो, जहां पर आप अटके वहां पर डीपीपी के अंदर उस क्वेश्चन का आंसर भी होगा विद एक्सप्लेनेशन, तो आपको पूरी तसल्ली दी जाएगी। अगर मान लो आप क्लास ले रहे हो, क्लास लेते लेते लाइव में आपका कोई डाउट आ गया, सबसे बड़ी बात है ये, लाइव में आपका कोई डाउट आ गया तो लाइव क्लास में आपका डाउट सोल्व हो जाएगा। जब आप डाउट पूछोगे मुझे यहां दिखाई देता है, मैं डाउट ओपन करता हूं, आपके डाउट को सॉल्व करता हूं। और खास बात यह कि आप अगर मेरी क्लास को रिकॉर्डेड देख रहे हो, मतलब आप पूरे sampurna batch की बात कर रहा हूं, कोई भी क्लास रिकॉर्डेड देख रहे हो तो आप उसकी रिकॉर्डिंग जितनी बार चाहो उतनी बार देख सकते हो, उसमें कोई पाबंदी नहीं है, जहां चाहो वहां देख सकते हो, उसकी रिकॉर्डिंग आपके पास डाउनलोड हो जाती है। उसमें भी आप डाउट पूछ सकते हो, रिकॉर्डिंग क्लास में भी आप डाउट पूछोगे, उसके लिए डाउट इंजन बनाया हुआ है आपके लिए, समझ रहे हो, वो डाउट भी आपका सॉल्व होगा। तो चाहे लाइव पढ़ रहे हो चाहे रिकॉर्डेड देख रहे हो, आपका डाउट पूरा प्रॉपर सॉल्व होगा। और बड़ी बात सुनो यार, ठीक है, और बड़ी बात सुनो, आपके जो प्रैक्टिस टेस्ट होंगे ये मुझे बताएंगे कि कौन सा बच्चा कहां स्टैंड कर रहा है। और कौन कौन मुझे बताता है पता है, जो बच्चा लाइव क्लास में आता है ना, उसके मेरे पास यहां पर लीडर बोर्ड शो होता है, लीडर बोर्ड। जब मैं क्वेश्चन पूछता हूं, ऑब्वियसली एमसीक्यू बेस्ड पेपर आने वाला है, तो मैं आपको कॉन्सेप्ट कराता हूं, कॉन्सेप्ट कराने के बाद आपके साथ क्विज खेलता हूं। क्विज खेलते खेलते मुझे पता लगता है कि सबसे जल्दी आंसर किस बच्चे ने दिया है, पहले पे, दूसरे पे, तीसरे पे, चौथे पे, पांचवें पे, ऐसे करके मेरे पास बच्चों के नाम आते हैं। और फिर फाइनली क्लास में जितने भी क्वेश्चन मैं पूछता हूं उन क्वेश्चन के ऊपर बेस्ड मेरे पास पूरा लीडर बोर्ड शो होता है और क्लास के टॉपर्स वहां पर दिखाई देते हैं। तो यह भी आपको पता रहता है कि हाँ भाई, इससे एंगेजमेंट आती है कि मुझे क्लास के अंदर बने रहना है और टॉप भी करना है। और आपको अब एक कंपटीशन का पता लग जाता है कि दूसरे बच्चों से हम कहां पर स्टैंड करते हैं जब क्वेश्चन के आंसर आप देने लग जाते हो। और क्लासेस बड़ी इंगेजिंग होती है यार, क्लास के अंदर मतलब एक आपके पास बहुत बढ़िया सॉफ्टवेयर पीडब्ल्यू की तरफ से प्रोवाइड किया जाता है, जिसमें नॉर्मल क्लास हो रही है, आपको उस नॉर्मल क्लास के क्लास नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे और फिर आपको पता लग जाता है कि जब यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है तो आपके सोर्स पे, आपका जैसे मोबाइल फोन है, आपने ऐप डाउनलोड कर रखी है, आपको वहीं दिखाई दे जाएगा सर ने क्वेश्चन पूछा हुआ, ये पोल चालू हो गया, उसमें 4 ऑप्शन है, आप अपना आंसर सबमिट करो और मुझे पता लग जाएगा कि हाँ भी बच्चे ने आंसर सबमिट कर दिया है, सही है गलत है। तो हैंड टू हैंड आप अपनी जजमेंट ले रहे हो। So this is a very big deal कि जो क्लास को एंगेज बनाए रखती है। तो ये चीज बहुत अच्छी है, ठीक है। तो अपनी स्ट्रैटेजी यही रहेगी कि कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट के बाद एमसीक्यू है, और concept clarity is the main important thing. और आपके पास एक्स्ट्रा सपोर्ट के लिए पीडब्ल्यू की बुक्स आपको अवेलेबल की जाएगी। अगर आप प्रो बैच में हो तो आपके सामने फिजिकल बुक्स हैं, अगर आप नॉर्मल बैच में हो तो आपके पास ई बुक्स अवेलेबल होंगी, उसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। फिर क्लास बाय क्लास टीचर्स की इंस्ट्रक्शन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, और वो तो फिर बैच में मिलती है, है ना। जो बहुत ज्यादा खास बातें होती हैं वो बैच के अंदर होती है, तो बच्चा वहां पर आकर ज्यादा सीखेगा। ये जस्ट एक इंट्रोडक्शन था जिसमें मैंने सिर्फ चैप्टर्स के नाम बताए हैं और ज्यादा कुछ नहीं किया। बस ये भी अगर आपने जान लिया तो आप अपने कोर्स को बहुत आसानी से स्टार्ट कर सकते हो। तो अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।